Hello everyone, welcome and welcome back to my new video. I hope आप लोग अच्छे होंगे और अच्छे से पढ़ाई कर रहे होंगे। तो आज का वीडियो mppsc से रिलेटेड है। जैसे कि आपको पता है कि आयोग ने 16 फरवरी की डेट रिलीज की है एग्जाम के लिए, mppsc prelims 2025 के लिए, ठीक है। तो अब आपके सामने ये है कि प्री पढ़ा जाए या मेंस पढ़ा जाए। तो जो लोग दोनों पढ़ रहे होंगे तो मुझे ऐसा लगता है कि एक प्रॉब्लम आ रही होगी कि क्योंकि आपको भी पता है मेंस भी नहीं पढ़ पाओगे आप और प्री में भी फोकस नहीं कर पाओगे, तो ना प्री कर पाओगे ना मेंस कर पाओगे, एकदम बीच वाले लाइन में रहोगे। इससे ना ही आपका, और आपको पता है प्री निकालना कितना इम्पोर्टेंट होता है, और बहुत ब्रिलियंट से ब्रिलियंट लोग होते हैं, एक मतलब बहुत ही कम नंबर से रह जाता है तो वो टैग लग जाता है कि प्री नहीं निकला भाई या जो भी, ठीक है। तो उसमें क्या है कि, अ, मुझे ऐसा लगता है कि आप प्री और मेंस दोनों पढ़ सकते हो, लेकिन अपने स्मार्ट तरीके से, एक भेड़ चाल की तरह नहीं। मुझे ऐसा लगता है कि जब हम अधिकारी बन रहे हैं, ठीक है, प्रशासन में जाना है, आप प्री में, अ, मतलब 2025 में आप सिलेक्ट हो जाते हो, तो जो पोस्ट है, जितनी भी पोस्ट है उन्हीं में से आपको एक मिलेगी। डीसी बनोगे, डीएसपी बनोगे, और भी असिस्टेंट डायरेक्टर एजुकेशन, अ, इंडस्ट्रियल, ये सारी कुछ, ठीक है। बहुत अच्छी अच्छी पोस्ट है, एकदम मोटिवेशन आ जाता है। हाँ, तो ये सारी पोस्ट मिलेगी आपको। तो मुझे ऐसा लगता है कि, अ, अपने पास, आपके पास एक अधिकारी वाला माइंडसेट पहले से ही होना चाहिए, ताकि अगर आपके पास सिलेबस है ना किसी भी चीज का, तो आप अपना प्लान खुद बना सकते हो, ना कि भेड़ चाल में आके, ठीक है। जैसे कि प्री में, जैसे कि प्री में बोला जाता है कि छोटी यूनिट पहले करो, ये सारी कुछ, ठीक है। आप जैसे आपका कंप्यूटर बहुत अच्छा है तो आप क्यों कंप्यूटर में दोगे ज्यादा टाइम, जब आप कंप्यूटर देखते ही पूरे क्वेश्चन कर लेते हो, ठीक है। किसी का कंप्यूटर नहीं अच्छा है तो वो मतलब एक बार आप सारी स्ट्रेटजी देखो, एक बार देखो, लेकिन खुद को एनालाइज करो कि आपका वीक पॉइंट क्या है, आप कहाँ गलती कर रहे हो। कहीं ऐसा तो नहीं कि आप हिस्ट्री का क्वेश्चन गलत करके हिस्ट्री की वजह से बाहर हो रहे हो। अब ये मैं नहीं बोलूंगी कि आप पूरा ग्रंथ उठा के बहुत ज्यादा हिस्ट्री पढ़ो, पढ़ना वही आपको लूसेंट ही है घूम फिर के, और कोई एक वन यूनिट के लिए कोई भी, अ, एक नोट्स पढ़ लो, वेदांत का पढ़ लो या कोई भी एक्स वाई जेड, बहुत सारे कोचिंग के आते हैं नोट्स, और उसके अपने भी एक नोट्स बना लो बस 4-5 पन्ने के, ये फर्स्ट यूनिट कंप्लीट हो गई ऐसे, और उसमें फैक्ट फैक्ट ही करना है और लूसेंट पढ़ना है। लेकिन आपके पास ये एनालिसिस होना चाहिए कि आप कहाँ गलत कर रहे हो, आपसे गलती कहाँ हो रही है। बस भेड़ चाल का हिस्सा नहीं बनना है आपको, अपने, अपने आप पे वर्क कीजिए कि आपसे कहाँ गलती हो रही है, कि आपको कहाँ पर स्कोर करना है। आपको होगा कि यार मेरे यहाँ से क्वेश्चन गलत हो रहा है, यहाँ 10 में से मुझे इतने क्वेश्चन तो मैक्सिमम यहाँ से करने ही है और ये गलती दोबारा रिपीट नहीं करनी है। अगर मैं बात करूँ कि प्री और मेंस दोनों स्मार्ट तरीके से आप पढ़ सकते हो, बिल्कुल पढ़ सकते हो, और इस जो टाइम पीरियड है सोलह फरवरी तक का, उसी में आप पढ़ सकते हो। कैसे? अब ये देखिए मेरे पास mppsc का जो मेंस का न्यू सिलेबस है चौबीस वाला, ये मेरे पास न्यू सिलेबस है। अब इसमें अगर मैं देखूं, ठीक है, तो जो आपके अब पहले थ्री मार्कर थे, अब टू मार्कर बन गए हैं। तो आप जब भी लूसेंट पढ़ो, मेक श्योर करो कि आप प्री में, प्री को इतने अच्छे से पढ़ो कि अगर उससे रिलेटेड मेंस में कुछ है तो आप दो लाइन तीन लाइन लिख पाओ उसमें, ठीक है। इवन आप लूसेंट अच्छे से पढ़ोगे ना तो आप सेवन मार्कर भी अटेम्प्ट कर लोगे काफी अच्छे से। अब जैसे फर्स्ट पार्ट है पेपर वन का मेंस का, उसमें हिस्ट्री है बहुत सारा, ठीक है, इंडियन हिस्ट्री है और एमपी की हिस्ट्री है। इसको आप लूसेंट अच्छे से कंप्लीट कर लो और एमपी की बुक से एमपी की हिस्ट्री कंप्लीट कर लो। तो इसी तरह इसको बहुत अच्छे से कर लोगे तो आपके सेवन मार्कर और टू मार्कर तैयार होंगे कि नहीं होंगे। बस आपने दिमाग में बैठा लिया कि हमको कोई अलग से बुक पढ़नी है तब जाके मेंस कंप्लीट होगा, नहीं, क्योंकि आप मेन ये है कि अगर आपको चार लाइन पता है तो आप उतनी चार लाइन वहां जाके लिख पाते हो कि नहीं, आपको चार पॉइंट याद आते हैं कि नहीं, ठीक है। तो इसी तरह अगर आप प्री अच्छे से पढ़ोगे तो एक तरीके से आपकी हिस्ट्री भी कंप्लीट होगी मेंस के लिए। इसी तरह से आप जैसे इंडियन ज्योग्राफी पढ़ते हो, ठीक है, इंडियन ज्योग्राफी पढ़ोगे तो उसमें भी आपका किसी भी, तो उसमें भी आपका कंप्लीट होगा काफी सारा पोर्शन मेंस का, जो कि है भारत में मिट्टियां हैं, भारत के पठार है, नदियां हैं, झीलें हैं, ये कंप्लीट होगा आपका। तो आपको ऑब्वियसली आप प्री पढ़ोगे तो आप उसको बस थोड़े से माइंड सेट, आपको माइंड सेट के साथ पढ़ना है कि जो पढ़ो उसको कोशिश करो कि थोड़ा एनालाइज कर लो कि इसके बारे में चीजें आपको थोड़ा अच्छे से पता हो, ठीक है। पढ़ रहे हो तो कोई चीज याद कर रहे हो, भारत में मिट्टियां याद कर रहे हो तो एक तरीके से मैप बना के देख लो इंडिया का। एमपी की ज्योग्राफी पढ़ रहे हो तो मैप बना के तुरंत देख लो सारी चीजें। तो एमपी की ज्योग्राफी हो गई, इंडियन ज्योग्राफी हो गई, ये मेंस का इतना पोर्शन आप प्री में कंप्लीट कर सकते हो क्योंकि आप अभी पढ़ रहे हो, है ना। अब आते हैं पेपर सेकंड में, संविधान वाले पार्ट में। तो उसमें अगर देखा जाए तो एमपी की पॉलिटी है काफी सारी, ठीक है, एमपी की पॉलिटी है, वो आप अभी भी कम, अभी कंप्लीट कर सकते हो। अभी आप प्री पढ़ रहे हो तो एमपी की बुक से वो आपको करनी है बहुत अच्छे से। ये राज्यों का पुनर्गठन है, एमपी की विधानसभा है, एमपी में उच्च न्यायालय है। अभी ये सब पढ़ रहे हो ना आप, अगर नहीं पढ़ा है तो पढ़ना है ये सारी चीजें। तो बस याद रखो कि इसको इस माइंडसेट से, तो इसको आप इस माइंडसेट से पढ़िए कि दो नंबर में आए तो कर लो, सेवन मार्कर में आए तो कर लो, आर्टिकल अच्छे से याद रखिए, थोड़ा सा हल्की फुल्की फ्रेमिंग करते रहिए, है ना। इसी तरह से आपका ये मेंस ही कंप्लीट हो रहा है। प्री को इतने अच्छे से पढ़ो माइंडसेट के साथ और थोड़ा सा नॉलेज रखो। अब ऐसा नहीं है कि आपने कभी मेंस का सिलेबस नहीं देखा और आप प्री पढ़ रहे हो तो आपको अंदर से लगेगा कि मैं तो प्री प्री पढ़ रहा हूँ, मेंस तो निकलना नहीं है क्योंकि मेंस तो मुझे पता नहीं है, उसके लिए मैं अलग से बुक का इतना बड़ा गट्ठा खरीद के लाऊँगा या लाऊँगी, फिर मैं उनको बैठूँगी, उनको पढ़ूँगी, उनसे नोट्स बनाऊँगी, तब माना जाएगा कि मैं मेंस की तैयारी कर रही हूँ। ऐसा नहीं होता है। आप स्मार्ट हो, आप अधिकारी बनने जा रहे हो, तो अधिकारी वाला एक माइंडसेट होना चाहिए आपके पास, है ना। तो सेकेंड पेपर में आपका ऐसे एमपी की पॉलिटी कंप्लीट कर लो। भारतीय संविधान में अब ये मूल ढांचा है, संविधान संशोधन है, ठीक है, प्रस्तावना है, मूल अधिकार है, मूल कर्तव्य, सब तो पढ़ रहे हो। अभी आप लूसेंट से ही मूल कर्तव्य जो ग्यारह है ये पढ़ के अगर उसमें आ जाता है आपके मेंस में, आप लिख दोगे, आपको जो नॉर्मल इंसान लिखेगा ना उससे ज्यादा ही नंबर मिलेंगे, क्योंकि आपने फैक्ट एकदम भर दिए हैं सारी चीजों के बहुत अच्छे से। बस आप क्या है कि आप क्या रहता है कि पढ़ते सब लोग बहुत अच्छे से, बात ये रहती है कि पढ़ा हुआ आपकी कॉपी में दिखना चाहिए। और इसके साथ ही मेरे पास अ, अभी अ, सर का मैंने इंटरव्यू लिया था, अ, एक सर का, तो उनकी मेंस की कॉपी का मैं वीडियो डालूँगी, तो उसमें भी आप देख लेना कि आंसर राइटिंग कैसे कर रही है। मतलब उन्होंने ये बताया कि अगर जिसकी आंसर, जिसकी राइटिंग अच्छी है तो कोई बात नहीं, ठीक है, वो तो एकदम अच्छे से प्रॉफिट में ही है जिसकी राइटिंग बहुत अच्छी थी, पर जिसका जो वीकनेस की उसकी राइटिंग अच्छी नहीं है तो वो इतनी मैटर नहीं करती है, क्योंकि उनकी राइटिंग भी इतनी अच्छी नहीं है, लेकिन वो, वो मेंस मतलब फाइनल पोस्ट ले चुके हैं, फिर से इंटरव्यू दे रहा है और फिर से मेंस भी दिया है। मतलब कि आप थोड़ा कम अच्छा लिख के भी आपका सिलेक्शन हो सकता है, आपको एकदम बहुत अच्छी राइटिंग की जरूरत नहीं है, बस समझ में आना चाहिए एग्जामिनर को, ठीक है। तो एक समाज शास्त्र को अगर छोड़ दिया जाए, ठीक है, समाज शास्त्र को छोड़ दिया जाए तो आप मोस्टली सारी चीजें पढ़ते ही, जैसे इसमें ये, ये मानव संसाधन विकास में मुझे एमपी की लोक संस्कृति दिख गई। अब राष्ट्रीय शिक्षा नीति आप कब से नहीं पढ़ रहे हो, जब से आई है राष्ट्रीय शिक्षा नीति तब से आप पढ़ रहे हो, इसमें तो कोई वही नहीं है कि। और एमपी में जनजातियाँ, रिश्ते, ये रीति रिवाज, जनजातियों में विवाह, ये सारी चीजें हो गई। ये सेकंड पेपर का सेकंड पार्ट था ना। अब थर्ड पेपर में आते हैं। थर्ड पेपर में है भारतीय अर्थव्यवस्था। एक तरीके से आप पढ़ रहे हो, बस आपको थोड़ा सा अप, अपने दिमाग को सोच के पढ़ना है ना, कि आपका एक माइंड सेट होना चाहिए। अगर आपको थोड़ा भी, अगर आपको सिलेबस याद रहेगा ना प्री और मेंस दोनों का, तो आप कोई भी चीज, चाहे आप न्यूज़पेपर पढ़ो, एक तरीके से आप मेंस वाले मोड में ही रहोगे, ठीक है।
क्योंकि वहाँ तो आपको ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन करना है प्री में, लेकिन आप उसको इतने अच्छे से पढ़ो कि मेंस में अगर आए, मतलब कॉमन टॉपिक, जो मैं ये बात कर रही हूँ ये कॉमन टॉपिक की बात कर रही हूँ कि बिना मेंस का टैग लगाए कि अब मैं मेंस ही पढ़ रही हूँ, मैं मेंस की तैयारी कर रहा हूँ, बिना इसका आपके ऊपर टैग लगाए आप मेंस ही पढ़ रहे हो अभी भी प्री के साथ ही, क्योंकि ये मेंस में ये सारी चीजें हैं जो आप अभी पढ़ रहे हो प्री में। तो बिना अपने आप को डाइवर्ट किए जो पढ़ो इतने अच्छे से पढ़ो कि उसका 50% आपको मेंस में पूरा फायदा मिले एकदम। जो अभी पढ़ लो तो ऐसा ना हो कि दोबारा आपको पढ़ने की जरूरत पड़ रही है, दोबारा आप रिवीजन ही कर लो बस और आप एकदम प्रॉफिट में रहोगे। मैं ये बोलने, मेरे कहने का मतलब ये है। अब भारतीय अर्थव्यवस्था है, ठीक है, ये सारी चीजें आप जैसे राष्ट्रीय आय है, ये सारी कुछ अगर आप पढ़ रहे हो, लूसेंट ही पढ़ रहे हो किसी भी चीज से, तो थोड़ा ध्यान में रख के आप पढ़िए बहुत अच्छे से।